स्वागत है आपका हमारे Saba Zafar Bihar YouTube चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे फिर से Bihar CET BEd entrance test के बारे में, जिसमें आपको विस्तार पूर्वक सीईटी बिहार बीएड के बारे में इस वीडियो में बताया जाएगा। रजिस्ट्रेशन डेट कब से हो रहा है चालू, लास्ट डेट क्या है रजिस्ट्रेशन का, फ़ी कितना लगेगा आपको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, फ़ाइन के साथ लास्ट डेट कब है रजिस्ट्रेशन के लिए, एडमिट कार्ड कब आएगा, आपका बीएड का एंट्रेंस टेस्ट कब होगा। इससे पहले अगर आप हमारे मदरसा से रिलेटेड अपलोड किया हुआ वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप ज़रूर ही देखिए। उसमें विस्तार पूर्वक मदरसा से संबंधित जानकारी के बारे में बताया गया है। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उससे भी जुड़ें। उसमें आपको हर छोटी बड़ी अपडेट बिहार से रिलेटेड मिलता रहेगा। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर ही सब्सक्राइब करें। चलते हैं अब हम लोग बिहार सीईटी बीएड के बारे में देखते हैं विस्तार पूर्वक से।
तो हम यहाँ पर अब देख रहे हैं बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश तेईस जून को होगी। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 25 से आवेदन। यहाँ हम लोग देख रहे हैं सीईटी 2022 है। राज्य भर के सरकारी और निजी बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा होनी है। इसमें आवेदन के लिए बीएड 25 अप्रैल से पोर्टल खुल जाएगा, यानी कल से ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहा है। अभ्यर्थियों को आवेदन में एक हज़ार रुपये भी देना पड़ेगा। इसके लिए राशि ऑनलाइन ही जमा करनी होगी। आवेदन की अंतिम तिथि सत्रह मई है। अठारह से इक्कीस मई तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन कर सकते हैं। नौ जून को प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। वहीं तेईस जून को संयुक्त प्रवेश परीक्षा होगी। राज्य भर में करीब 330 कॉलेजों में पैंतीस हज़ार के आसपास सीटें हैं। हालांकि सभी विश्वविद्यालयों से उसके अंतर्गत आने वाले कॉलेजों की सूची मांगी गई है। सीईटी बीएड मान्यता प्राप्त कॉलेजों की मांग मांगी गई सूची। राज्य स्तरीय बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा सीईटी बीएड 2022 के लिए तैयारी शुरू हो गई है। इसको देखते हुए नोडल संस्थान ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय को टेस्ट कराने की जिम्मेदारी राजभवन द्वारा दी गई है। विश्वविद्यालय द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों से वैसे कॉलेजों की सूची मांगी है जिन्हें एनसीटीई की मान्यता प्राप्त है, क्योंकि आगतन सूची के आधार पर ही नामांकन होगा। जिन कॉलेजों की मान्यता विगत समय में समाप्त हो गई है उनमें सीटें अलॉट नहीं की जाएगी। वैसे कॉलेजों को चॉइस फिलिंग की लिस्ट से हटा दिया जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं महत्वपूर्ण तारीख सत्रह मई तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने का मौका। अठारह से इक्कीस मई तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन कर सकेंगे छात्र। नौ जून को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। तेईस जून को एंट्रेंस टेस्ट होगा। राज्य भर में करीब 330 कॉलेजों में पैंतीस हज़ार के आसपास सीटें हैं। अभी हम लोग बिहार बीएड के बारे में जानकारी लिए कि कल से उनका ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। आप में से जो भी बीएड करना चाहते हैं बिहार से, इसके लिए ज़रूर ही आवेदन करें। अगर आपको लगता है कि हमारा चैनल में अपलोड किया हुआ वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है तो हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर ही करें। Thank you.